नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। मैं akshay shukla, आप हैं technical Akshay यूट्यूब चैनल। दोस्तों बदमा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ paytm से आप train ticket kaise book कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप train से यात्रा करना चाहते हैं तो आपके पास एक कंफर्म train ticket होना चाहिए और कंफर्म train ticket आप तीन तरीके से बुक कर सकते हैं। या तो आप रेलवे स्टेशन पर जाके टिकट बुक करवा सकते हैं, या फिर टिकट एजेंट से आप टिकट बुक करवा सकते हैं, या फिर आप खुद से ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं। अब अगर आप रेलवे स्टेशन पर टिकट बुक करवाने जाते हैं तो वहाँ पे आपका समय ज़्यादा लगेगा, आपको वहाँ पे लाइन में खड़ा होना पड़ेगा। और अगर टिकट एजेंट से टिकट बुक करवाते हैं तो जो टिकट का प्राइस है, जो किराया है, उससे कुछ एक्स्ट्रा पैसे लेकर आपका टिकट बुक करेंगे। तो यहाँ पे आप खुद से ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं paytm से, अपना पैसा समय दोनों बचा सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में आपको live step by step ticket book करके दिखाने वाला हूँ, तो हमारा वीडियो एंड तक जरूर देखिए। चलो बिना समय गवाए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ यार लाइक कर दीजिए। वीडियो लाइक कर दीजिए, थोड़ा अच्छा लगता है, वीडियो में मजा आता है, <laughs> लाइक कर दीजिए। paytm यहाँ पे सिंपली ओपन कर लेना है आपको अपना, और paytm हम पिन डाल के यहाँ पे ओपन कर लिए हैं, ठीक है। नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे माई paytm वाले ऑप्शन में चार ऑप्शन दिखेंगे आपको। लास्ट वाले ऑप्शन में ऑल सर्विसेज पर क्लिक करना है यहाँ पे। अब ऑल सर्विसेज पर मैं क्लिक कर देता हूँ, पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपको लाइव दिखाऊंगा। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ, यहाँ पे आप ट्रेवल्स पर क्लिक करेंगे। लेफ्ट साइड में कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, ट्रेवल्स पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद सिंपली ट्रेन्स पर क्लिक करना है। आपके सामने कई ऑप्शन दोबारा खुल के आ जाएंगे। आपको train का टिकट बुक करने को बता रहा हूँ, तो train पर हम क्लिक करेंगे। ट्रेन्स पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक दूसरा पेज खुलेगा। यहाँ पे भी आपको चार ऑप्शन मिलेंगे ऊपर वाली लाइन में। अब यहाँ पे बुक टिकट्स पर क्लिक करेंगे, क्योंकि हम टिकट बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम टिकट बुक करेंगे। अगर पीएनआर स्टेटस वगैरह चेक करना चाहें तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। बुक टिकट्स पर क्लिक करते ही आपके सामने एक दूसरा पेज आएगा। यहाँ पे आपको फ्रॉम स्टेशन और टू स्टेशन सेलेक्ट करना है, जहाँ से आप ट्रेवल करना चाहते हैं। मैं यहाँ से अयोध्या से प्रयागराज सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। जहाँ से भी आप ट्रेवल करना चाहते हैं वो स्टेशन आप फ्रॉम और टू सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं आप, स्टेशन लिस्ट अगर नहीं दिख रहा है तो। उसके बाद डेट, यहाँ पे डिपार्चर डेट आप सेलेक्ट कर लेंगे, किस डेट को आप यात्रा करना चाहते हैं। यहाँ पे मैं आठ फरवरी सर्च कर सिलेक्ट कर लेता हूँ, सॉरी। उसके बाद सर्च ट्रेंस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे उस डेट में जितनी भी ट्रेनें होंगी उनका लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा, train का नाम, train का नंबर और किस कैटेगरी में कितने सीट अवेलेबल हैं या वेटिंग है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे सेकंड सीटिंग में कितने अवेलेबल हैं, स्लीपर में कितने अवेलेबल हैं, एसी में कितने अवेलेबल टिकट हैं या वेटिंग है, ये सब कुछ यहाँ से देख सकते हो। अब आप जिसमें भी टिकट बुक करना चाहते हैं, अगर मान लो स्लीपर में करना चाहते हैं तो स्लीपर के ऊपर क्लिक करेंगे, अगर आप एसी में करना चाहते हैं तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे।
यहाँ आप सारा कुछ देख सकते हो, नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। आप जिस train में करना चाहते हैं उसके ऊपर स्लीपर में यहाँ पे देखो सेकंड सीटिंग में करने जा रहा हूँ, सेकंड सीटिंग का इसके ऊपर। अब इसके ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने एक और ऑप्शन खुल के आ जाएगा, यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी कि कौन-कौन से डेट में और कितने कितने टिकट अवेलेबल हैं, ठीक है। उसके सामने यहाँ पे बुक का बटन दिया हुआ है, तो जिस भी डेट में आप बुक करना चाहते हैं उस डेट के सामने बुक पर क्लिक करेंगे। कंप्लीट प्रोसेस आपको लाइव दिखाऊंगा, जैसे मैंने बोला पूरा लाइव दिखाऊंगा, तो वीडियो हमारे एंड तक जरूर देखिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा भाई। तो एंड तक देखते रहिए। बुक पर हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे सबसे ऊपर IRCTC का यूजर आईडी आप डाल के सेव कर देंगे। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाल दिया हुआ, ऊपर देख सकते हैं। इसे सेव कर देंगे। नीचे आएंगे, ट्रेवलर्स का इन्फॉर्मेशन डालना है यहाँ पे, जैसे जो भी यात्रा करना चाहता है उसका नाम, उसका जेंडर मेल फीमेल जो भी होगा, उसके बाद उसका एज कितना है वो डालना है, और बर्थ प्रेफरेंस यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहें तो सिलेक्ट कर लें, हम यहाँ पे नो रखेंगे। नीचे यहाँ डन का बटन मिलेगा, डन कर देंगे। अब यहाँ पे अगर पैसेंजर के साथ में कोई बच्चा है तो ऐड चिल्ड 0 से 4 इयर्स उस पर क्लिक करेंगे। अगर कोई 5 साल से बड़ा है तो वहाँ पे ऐड अडल्ट पर क्लिक करके पैसेंजर डिटेल ऐड करेंगे, जैसे पहले हमने ऐड किया। तो यहाँ पे उसका भी नाम डालेंगे, एज डालेंगे, बर्थ प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लेंगे। बर्थ प्रेफरेंस में यहाँ पे नो रखना चाहिए। अगर आप बर्थ प्रेफरेंस सेलेक्ट कर लेते हैं और वो सीट अवेलेबल नहीं है तो आपका टिकट नहीं बुक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नो रखा। अब यहाँ पे देख सकते हैं मैंने 5 पैसेंजर ऐड कर लिए हैं। मैं 5 लोगों का टिकट बुक करने जा रहा हूँ, एक ही साथ ये ट्रेवल करेंगे। 5 ऐड कर लिए हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डालेंगे पैसेंजर का, यहाँ पे कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में। तो पैसेंजर का यहाँ पे आपको बता दें, पैसेंजर का ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है। उसके बाद पैसेंजर का डेस्टिनेशन एड्रेस डालना है, ऊपर एड्रेस डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड डालेंगे उसका, और ऑटोमेटिक यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट स्टेट सारा कुछ आ जाएगा। पोस्ट ऑफिस आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। पोस्ट ऑफिस हमने सेलेक्ट कर लिया। नीचे आएंगे, अब आप यहाँ से आप इंश्योरेंस 49 में से में मिलता है तो इसे टिक कर देंगे, इंश्योरेंस ले लेंगे। और उसके बाद नीचे I agree to cancellation and refund policy को आप अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, नहीं तो टिक करके प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप विंडो खुलेगा, यहाँ पे कंटिन्यू बुकिंग पर क्लिक करना है सिंपली। यहाँ पे मैं कंटिन्यू बुकिंग पर क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ एक दूसरा पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आप 10 मिनट के अंदर आपको पेमेंट करना होगा। यहाँ पे ऊपर समय चल रहा है और जो है train की यहाँ पे डिटेल है, ठीक है। आप देख सकते हैं, एक बार कंफर्म कर लेंगे कि सारा कुछ ये सही है जो हमने ऐड किया है, पैसेंजर डिटेल वगैरह, train वगैरह, समय वगैरह यहाँ पे देख लेंगे। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। नीचे आपको सबसे नीचे राइट साइड में प्रोसीड टू पे का बटन मिलेगा, सिंपली इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करते ही हम अपना paytm का पिन डाल के यहाँ से पेमेंट करेंगे तो यहाँ से हम, क्योंकि paytm से बुक कर रहे हैं और यहाँ पे हमने पेमेंट कर दिया है। और अब यहाँ पे IRCTC का यहाँ देख सकते हो ऊपर मैसेज आ चुका है, हमारा पेमेंट कंफर्म हो गया, पेमेंट कर दिया। IRCTC का पासवर्ड और कैप्चा डाल के सबमिट करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे हमने IRCTC का पासवर्ड डाल दिया, कैप्चा डाल दिया और ये सबमिट। अब यहाँ पे जो है टिकट हमारा बुक हो चुका है, यहाँ देख सकते हो बुकिंग सक्सेसफुली। तो यहाँ पे हमारा कंफर्म ट्रेन टिकट बुक हो चुका है। अब यहाँ पे कह रहा है कि आपका जो टिकट है ये एसएमएस और मेल आपको कर दिया गया है, यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। अब थोड़ा हम नीचे आएंगे और नीचे यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारा यहाँ पे देख सकते हो PNR नंबर दिया हुआ है, तो PNR यहाँ से देख सकते हैं, ट्रेन नंबर यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सभी टिकट कंफर्म है और यहाँ पे कौन सी कोच है ये यहाँ पे लिखा हुआ है, D2 है सभी का। उसके बाद बर्थ यहाँ पे कौन सा है, यहाँ पे 30 31 32 33 है। और उसके बाद बर्थ टाइप उसी के सामने लिखा हुआ है कि कौन सी बर्थ है, बीच का ऊपर नीचे जो भी होता है यहाँ पे सारा बर्थ टाइप में लिखा होता है। तो इस तरह से आप paytm से कंफर्म ट्रेन टिकट बुक कर सकते हो। आपको पूरा लाइव प्रोसेस दिखाया हूँ। इस टिकट को अगर आप डाउनलोड करना चाहो तो भी मैं आपको बता देता हूँ, तो वीडियो अभी एंड तक देखिए। यहाँ पे सबसे ऊपर चले जाएंगे हम, बैक होते हैं यहाँ पे, हाँ ऊपर आएंगे, यहाँ पे डाउनलोड टिकट्स का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली डाउनलोड टिकट्स पर क्लिक करके इसे टिकट को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप प्रिंट करना चाहो तो अपने कंप्यूटर लैपटॉप से प्रिंट भी उसका निकाल सकते हो, या किसी को PDF शेयर करना चाहो तो वो भी यहाँ से आप कर सकते हो। ये देख सकते हो PDF फॉर्मेट में हमारा डाउनलोड हो चुका है जो है टिकट। तो इस तरह से आप paytm से ट्रेन टिकट बुक कर सकते हो और उसे प्रिंट भी कर सकते हो। तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो हमारा कैसा लगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।